Hello everyone, welcome to Advait education. मेरा नाम है Akshay Mishra और आप पढ़ रहे हैं class 12th Physics की सीरीज। तो प्रीवियस हम अपने 12 videos में पहले चैप्टर को हमने कवर किया है Electric Charges और Fields को, जिसमें हमने बहुत सारे topic पढ़े, फोर्सेस के बारे में पढ़ा, इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में पढ़ा, चार्ज डेंसिटी के बारे में पढ़ा, गॉस लॉ के बारे में पढ़ा हमने प्रीवियस वीडियो में। ठीक है, तो आज वाला जो वीडियो रहेगा वो हमारे चैप्टर 1 का लास्ट वीडियो रहेगा। इसमें हम अपना चैप्टर 1 पूरा कंप्लीट कर देंगे। तो जितनी भी चीजें हम अपने प्रीवियस 11 और 12 videos में पढ़े हैं वो सारी चीजें अब हम क्या करेंगे, एक साथ यूज करेंगे लास्ट के टॉपिक्स के लिए, क्योंकि लास्ट वाले टॉपिक्स में वो पूरे कंसेप्ट लगेंगे जो कंसेप्ट हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ के आए गए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं ये वाला लेक्चर। यदि आप चैनल में नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। ठीक है, चैनल का नाम है अद्वैत एजुकेशन। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो। तो मेन चार टॉपिक्स थे अपने इस चैप्टर में, Electric Charges and Fields में, जो किसका पार्ट था, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का पार्ट था। जो हमारा सेकंड चैप्टर आएगा नेक्स्ट, वो भी क्या रहेगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का ही पार्ट रहेगा, जिसमें अपना पहला topic Electric Charges के बारे में हमने पूरा पढ़ा कि क्या होता है, उनकी प्रॉपर्टी, कूलम्स लॉ और इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड्स के बारे में पढ़ा कि कैसे कूलम्स लॉ लगाते हैं हम दो चार्जेस के बीच में, बहुत सारे चार्जेस के बीच में, कैसे हम उनके बीच में फोर्स निकालते हैं सुपरपोजिशन प्रिंसिपल यूज करके। इलेक्ट्रिक डायपोल के बारे में पढ़ा कि क्या होता है इलेक्ट्रिक डायपोल, क्या होती है इलेक्ट्रिक डायपोल मूवमेंट, कैसे हम एक डायपोल के चारों तरफ पूरा 360 डिग्री कैसे हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल सकते हैं। और अभी जो हमारा topic चल रहा है वो क्या चल रहा है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स चल रहा है, जिसमें हमने अपना एक वीडियो कंप्लीट कर दिया है, बेसिक्स के बारे में देख लिया है, एरिया वेक्टर क्या होता है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है, कितनी नंबर ऑफ फील्ड लाइंस एक पर्टिकुलर एरिया से पास होती है, वो होता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स। और उसके बाद एरिया वेक्टर के बारे में हमने देखा कि जो नॉर्मल आउटवर्ड डायरेक्शन में आता है। और प्रीवियस वीडियो में हमने गॉस लॉ के बारे में देखा कि क्या होती है गॉस लॉ। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे और हमारा फोर्थ और ये लास्ट वाले topic को क्या करेंगे, इस वीडियो में हम अपना पूरा एंड कर देंगे। मतलब चैप्टर 1 हमारा पूरा कंप्लीट हो जाएगा, मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का आधा पार्ट पूरा कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट चैप्टर जो रहेगा वो भी किस पे बेस्ड रहेगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पे बेस्ड रहेगा। ठीक है, तो चल, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारा topic चल रहा था इलेक्ट्रिक फ्लक्स, इसमें हमने आधा पार्ट पूरा पढ़ लिया था। अब हमारा आधा पार्ट इस वीडियो में हम पूरा पढ़ेंगे। ठीक है, तो एक बार रिकैप करते हैं, देखते हैं कहानी अब तक हमने क्या-क्या पढ़ा था। एरिया वेक्टर के बारे में पढ़ा था कि क्या होता है एरिया वेक्टर। यहां पे हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स में एरिया वेक्टर यूज करते हैं। वो क्या होता है, आउटवर्ड नॉर्मल बाहर की तरफ निकलता है। मतलब यदि मैं बोर्ड को मान लूं तो ये बोर्ड से कैसे होगा मेरा एरिया वेक्टर, यदि यहां पे मैं एक एलिमेंट लेता हूं ऐसे छोटा सा, तो ये आउटवर्ड नॉर्मल की तरफ क्या रहेगा, बाहर निकलेगा। एन कैप से डिनोट करते हैं इसको। ठीक है, वेक्टर फॉर्म में कैसे लिखते हैं हम, delta S, small area element, इसको हम बोलते हैं स्मॉल एरिया एलिमेंट, वेक्टर भी बोलते हैं, वेक्टर क्वांटिटी है जिसको हम एन कैप और डेल एस से क्या करते हैं, डिनोट करते हैं। ठीक है, यहां पे क्या है, एस वेक्टर फॉर्म में है और यहां पे एस क्या है, सिर्फ मैग्नीट्यूड है। एन कैप क्या बताता है, उसका डायरेक्शन, जो आउटवर्ड नॉर्मल। यदि ये जो सरफेस है ये एक्स वाई एक्सिस में है तो जो एन कैप होगा वो क्या होगा, हमारा जेड एक्सिस में होगा। तो ये सब चीजों के बारे में हमने देखा प्रीवियस वीडियो में। तो एक बार हम रिकैप कर रहे हैं वही चीज कि एरिया वेक्टर क्या होता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट हमने क्या देखा, इलेक्ट्रिक फ्लक्स के बारे में देखा कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स किसी भी सरफेस का क्या होगा, total number of electric field lines that normally passes through that surface. कितनी number of electric field lines normally उस सरफेस से निकलती है उसको हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स बोलते हैं। कैसे इसको हम कैलकुलेट करते हैं, छोटा सा एलिमेंट लेते हैं, एलिमेंट में इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन देखते हैं किस तरफ है, उसके बाद हम उस छोटे से एलिमेंट में फ्लक्स कैलकुलेट करके इंटीग्रेट कर देते हैं तो पूरा सरफेस बन जाता है। ठीक है, तो ये चीजें हमने अपने प्रीवियस वीडियो में पढ़ी। अब इलेक्ट्रिक फ्लक्स पढ़ने के, पढ़ने के लिए ही एरिया वेक्टर पढ़ना जरूरी होता है, क्योंकि ये आउटवर्ड नॉर्मल डायरेक्शन में निकलता है। यदि ये बोर्ड को मैं मान लूं और ये बोर्ड में यदि मैं एक छोटा सा एलिमेंटल एरिया ले लेता हूं, ये ऐसा वाला मैं एक एरिया एज्यूम कर लेता हूं और इस बोर्ड के अंदर चार्ज रखा हुआ है, तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स लाइंस क्या होंगी, ऐसे बाहर की तरफ आएंगी, आपके तरफ आएंगी। अंदर यदि नेगेटिव चार्ज रखा है तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस अंदर की तरफ जाएंगी। तो छोटे से एरिया में कितनी number of field lines pass हो रही है वो हम कैलकुलेट करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं, पूरा बड़ा सरफेस बन जाता है हमारा। ठीक है, तो ऐसे हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक फ्लक्स कैलकुलेट करते हैं। इसी को कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करते हैं, गॉस लॉ को यूज करते हैं। ठीक है, तो ये सब चीजें हमने प्रीवियस वीडियो में अपनी पढ़ी। कैसे निकालते हैं integration, surface integration E vector DS का, जो क्या होता है ई डीएस कॉस थीटा होता है, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट क्या लिखते हैं हम, ए बी कॉस थीटा लिखते हैं डॉट प्रोडक्ट को। ठीक है, तो हमने ये सब चीजें प्रीवियस वीडियो में एकदम अच्छे से पढ़ी। स्पेशल केसेस के बारे में देखा कि कैसे इलेक्ट्रिक फील्ड का यदि डायरेक्शन चेंज होगा तो फ्लक्स वेरी करेगा। यदि 90 डिग्री हो गया तो फ्लक्स बाहर ही नहीं निकलेगा, पॉजिटिव आया तो फ्लक्स बाहर निकलेगा, नेगेटिव हो गया तो इसका मतलब फ्लक्स अंदर जा रहा होगा। ये सब चीजें हमने पढ़ी। और मेन हमने चीज पढ़ी गॉस थ्योरम। तो गॉस थ्योरम क्या बोलता है, surface integral electric field intensity का ओवर किसी क्लोज सरफेस के, वो क्या होगा, उसी को हम क्या बोलते हैं, क्लोज सरफेस को गॉसियन सरफेस बोलते हैं। फ्री स्पेस में, फ्री स्पेस मतलब वैक्यूम और एयर में हम एज्यूम कर रहे हैं, वो किसके बराबर होता है, <clears throat> one upon epsilon times net charge enclosed within system. ठीक है, तो ये क्या थी हमारी गॉस थ्योरम था कि मतलब यदि हमें किसी की भी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का सरफेस इंटीग्रल निकालेंगे किसी क्लोज सरफेस के अबाउट, ऐसा सरफेस जो क्लोज्ड है, जिसके अंदर क्या है, वॉल्यूम एनक्लोज्ड है, और उसी सरफेस को हम क्लोज सरफेस को ही क्या बोलते हैं, गॉसियन सरफेस बोलते हैं। ठीक है, किसमें, फ्री स्पेस में, इसका मतलब एयर में होगा या वैक्यूम में हम इन सब चीजों को कैलकुलेट कर रहे हैं, वो किसके बराबर होता है, one upon epsilon time. Epsilon zero क्या होता है, परमिटिविटी होती है फ्री स्पेस की, जीरो से हम डिनोट कर रहे हैं, सिर्फ एप्सिलॉन लिखते तो वो मीडियम की होती। ठीक है, और उसके ऊपर में क्या रहता है, ऊपर में टर्म रहती है net charge enclosed within the system. एक जो क्लोज सरफेस लिए है उसके अंदर क्या चार्जेस है, नेट चार्ज। दो तीन चार्ज होंगे तो हम क्या करेंगे, सबको ऐड कर देंगे एडिटिव प्रॉपर्टी के हिसाब से। ठीक है, तो ये क्या होती है हमारी गॉस थ्योरम होता है, इसी को हमने देखा। तो इसको हम स्टेटमेंट के मतलब मैथमेटिकल फॉर्म में कैसे लिखते हैं, फाई ई मतलब फ्लक्स, ये पूरे उस सरफेस का फ्लक्स होगा। सरफेस इंटीग्रल कर देंगे हम छोटे से एलिमेंट को तो पूरे सरफेस का फ्लक्स मिल जाएगा हमें। ई डी एस, ई क्या होता है यहाँ पे, दोनों क्या है हमारी वेक्टर क्वांटिटी।
ये दोनों क्या है हमारी वेक्टर क्वांटिटी, इसको हम ऐसे डिनोट करेंगे। मैंने बोल्ड से शो कर दिया, दोनों तरीके से वेक्टर्स को शो कर सकते हैं। One upon epsilon times Q I, मतलब जितने भी सरफेस के अंदर चार्ज होंगे सबको हम क्या कर देंगे, सम कर देंगे। ये सब चीजें हमने एकदम अच्छे से प्रीवियस वीडियो में पढ़ी। अब हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे और आज का हमारा टॉपिक शुरू करेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक क्या है, एप्लीकेशन ऑफ गॉस थ्योरम। हम देखेंगे कि कैसे गॉस थ्योरम को अप्लाई करके गॉसियन सरफेस को लेके हम बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर्स में क्या कर सकते हैं, electric flux, electric field calculate कर सकते हैं। ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा एप्लीकेशन ऑफ गॉस थ्योरम। ठीक है, the electric field due to some symmetric charge configurations can be obtain using Gauss law. तो इसकी मदद से हम क्या करेंगे, एप्लीकेशन में हम क्या देखेंगे कि कैसे हम इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट कर सकते हैं कोई सिमेट्रिक चार्ज कॉन्फ़िगरेशन की। मतलब एक ऐसा सरफेस जो किसी के अबाउट तो सिमेट्री होगा, सिमेट्री होगा तो हम क्या करेंगे, वहां पे गॉसियन सरफेस ले लेंगे और हम क्या कर सकते हैं, उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट कर सकते हैं। नॉर्मली हम कैलकुलेट करेंगे तो हमें बहुत मुश्किल जाएगी, मगर यदि हम गॉस थ्योरम लगाते हैं तो हम बहुत आसानी से इलेक्ट्रिक फ्लक्स यूज करके, उसका फॉर्मुला यूज करके हम क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये क्या होता है, हमारा गॉस थ्योरम का एप्लीकेशन होता है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं, आज शुरू करते हैं अपना ये वाला लेक्चर। फर्स्ट हमारा टॉपिक देखते हैं, field due to infinitely long thin straight charged wire. ठीक है, तो हम, हम चैप्टर वन के आखिरी आखिरी टॉपिक्स में आ गए हैं। तो हम क्या देखेंगे पूरा, अब गॉस लॉ को क्या करेंगे हम अप्लाई करेंगे यहाँ पे सिमेट्री लेके, गॉसियन सरफेस लेके। ठीक है, तो मैं आपको डायग्राम एक बार फिर से दिखा दूंगा। नीचे वाला पोर्शन, नीचे वाले पोर्शन में क्या है, जो कट जा रहा है वो है क्या है, लेंथ है। मैं आपको फिर से वो चीज दिखाऊंगा। ठीक है, तो फील्ड निकालेंगे हम अपने टॉपिक में, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे, किसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो रही है, इन्फिनाइटली लॉन्ग, मतलब क्या है, एक प्रकार से हम क्या बोल सकते हैं, एक वायर है, कंडक्टर है। ठीक है, और ये ऐसा वायर है जिसके ऊपर इंसुलेटिंग नहीं लगा है। जैसे हमारे घर के जो वायर्स होते हैं उनके ऊपर क्या होता है, इंसुलेटिंग कवर होता है ताकि हमें शॉक ना लगे। ये वायर के जो अंदर का तार है वैसे टाइप का क्या है, एक इन्फिनाइटली लॉन्ग थिन वायर है। ठीक है, थिन स्ट्रेट चार्ज वायर, और जो वायर है वो क्या है, चार्ज्ड है। तो इन्फिनाइटली लॉन्ग है, बहुत लंबा है, मतलब इन्फिनाइटली लंबा है। उसमें हम क्या करेंगे, एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस ले लेंगे। ठीक है, thin straight charge wire, thin है एकदम ज्यादा भी क्या है, थिक नहीं है। ठीक है, तो फर्स्ट देखते हैं हम, consider an infinitely long straight wire. एक इन्फिनाइटली लॉन्ग है, ये वायर कितना भी लंबा है, उसमें हम क्या कर रहे हैं, एक छोटा सा एलिमेंट मतलब एक गॉसियन सरफेस ले रहे हैं। ठीक है, with uniform linear charge density. इसमें क्या है, जो चार्ज डेंसिटी है, लीनियर चार्ज डेंसिटी के बारे में हमने प्रीवियसली पढ़ा है। ठीक है, चार्ज पर यूनिट लेंथ को हम क्या बोलते हैं, लीनियर चार्ज डेंसिटी बोलते हैं। ये क्या बताता है, लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन को शो करता है। तो क्या है इसमें, क्या है, जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है वो क्या है, लीनियर है, मतलब हर एक पॉइंट पे जो चार्ज डेंसिटी है वो क्या है, सेम है। Uniform linear charge density, uniform का मतलब स्पेस में उसकी वैल्यू क्या होगी, चेंज नहीं होगी। स्पेस में यदि मैं आगे बढ़ते जाऊं तो उसकी वैल्यू क्या होगी, चेंज नहीं होगी। और क्या है, उसकी यूनिफॉर्म लीनियर चार्ज डेंसिटी है। ठीक है, तो हम इस केस में क्या करेंगे, infinitely long thin straight charge wire की हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड को कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो अब डायग्राम को देखते हैं, एक बार पहले डायग्राम को समझते हैं तो फिर क्या हो जाएगा, हमारे लिए सॉल्व करना एकदम आसान हो जाएगा। तो ये क्या है, एक इन्फिनाइटली लॉन्ग वायर है। इसमें हम क्या कर रहे हैं, ये जो व्हाइट वाला है ना, एक प्रकार से गॉसियन सरफेस हम क्या कर रहे हैं, एज्यूम कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब क्या होगा, वायर के हम सरफेस को देखेंगे तो क्या है, यहाँ पे एक सी सरफेस होगा पूरा इसका सर्कुलर वाला, एक साइड में ए से ए सरफेस होगा और एक बी सरफेस होगा, ठीक है। अब इसके अंदर क्या है, पूरा लीनियर चार्ज डेंसिटी है, मतलब क्या है, एकदम समान चार्ज है अंदर में, और वो कौन सा चार्ज है, पूरा पॉजिटिव चार्ज है, जैसे आपकी आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये देखिए पूरा पॉजिटिव चार्ज है यहाँ पे, पूरे वायर के बीच में क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। अब उसके बाद हम यदि यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड, तो गॉस थ्योरम लगाने के लिए हमें सबसे पहले क्या देखना पड़ता है, इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर का डायरेक्शन देखना पड़ता है। तो सबसे पहले हम ये वाला सरफेस देखें जो सर्कुलर सरफेस है ऐसा। अभी हम ये वाला और ये वाला सरफेस नहीं देख रहे, अभी हम सर्कुलर सरफेस के बारे में बात कर रहे हैं। तो सर्कुलर सरफेस में यदि मैं एक येलो रंग का ये जो आपको एलिमेंट दिख रहा है, एक एलिमेंट मैं लेता हूं सी, तो यहाँ पे अब ये जो चार्ज है इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड्स कैसे होती है, किसी पॉजिटिव चार्ज से कैसे निकलती है, पूरा आउटवर्ड बाहर की तरफ निकलती है हर डायरेक्शन में। और नेगेटिव चार्ज में क्या होता है, जैसे इसका अपोजिट, ठीक है। तो ये क्या है, एक प्रकार का पॉजिटिव चार्ज है अंदर में, तो क्या होगी, चारों तरफ से इलेक्ट्रिक फील्ड निकलेगी यहाँ पे, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा, रेडियली आउटवर्ड होगा। तो यदि मैं सिर्फ सी सरफेस की बात करूं, मतलब जो सर्कुलर सेक्शन है, अभी मैं उसके दोनों साइड्स के बारे में बात नहीं कर रहा हूं। यहां पे मैंने एक छोटा सा एलिमेंट लिया, इस एलिमेंट में देख रहा हूं मैं इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन कहां है, तो रेडियली आउटवर्ड होगा। ये है हमारे इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन। जैसे एक नॉर्मल चार्ज में क्या होता है, रेडियली आउटवर्ड, यही चार्ज जो ऐसा रखा हुआ है इसको मैं ऐसा देख रहा हूं तो क्या होगा, रेडियली आउटवर्ड ही जाएगी पूरी इलेक्ट्रिक फील्ड इससे। तो सेम वहां पे ऐसी है इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन। अब ये जो एरिया है, जो सरफेस है सी, इसका एरिया वेक्टर क्या होगा, या एरिया एलिमेंटल वेक्टर को हम बोलते हैं, जो हमने देखा है एरिया वेक्टर पढ़ते हैं, उसका डायरेक्शन क्या होगा, एन कैप से हम डिनोट करते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ग्रीन रंग से क्या शो है आपको, उसका डायरेक्शन, ठीक है, एन कैप इस एरिया एलिमेंटल वेक्टर का जो क्या होता है, आउटवर्ड नॉर्मल बाहर की तरफ रहता है, एन कैप हो गया, ठीक है। तो ये दोनों डायरेक्शन में क्या है, ये दोनों एंगल नहीं बना रहे। इलेक्ट्रिक फ्लक्स के केस में हम यही चेक करते हैं कि दोनों कितने एंगल में, अभी क्या है दोनों के बीच का एंगल जीरो है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, सी सरफेस के बारे में हो गया। अब हम बात करते हैं यहां का बी सरफेस, मतलब वो सर्कुलर सेक्शन है तो उसका ये वाला एरिया हम देख रहे हैं, ठीक है। अब यहां पे भी यदि मैं इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन देखूं तो वो भी तो ऊपर की तरफ ही आएगा, क्योंकि यही जो चार्ज है, चार्ज से आउटवर्ड रेडियली बाहर की तरफ निकलता है। इसको मैं ऐसे देखूंगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन तो पूरा आउटवर्ड बाहर की तरफ ही रहेगा, ठीक है। तो यहां बी जो सरफेस है, बी सरफेस से भी इलेक्ट्रिक फील्ड कहां आएगी, रेडियली आउटवर्ड बाहर की तरफ निकलेगी। मगर ये बी सरफेस क्या है, ऐसा है, मतलब मेरे को यहां से ऐसा सरफेस का सेक्शन दिख रहा है, तो इसका मतलब क्या है, इस सरफेस का जो एरिया वेक्टर होगा वो क्या होगा, ये जो सरफेस है जस्ट पेन के डायरेक्शन में होगा, मतलब ऐसे बाहर की तरफ आउटवर्ड नॉर्मल। तो यहां से देखिए इसका एरिया वेक्टर क्या है, ये एरिया वेक्टर का डायरेक्शन क्या है, एन कैप, इस तरफ डायरेक्शन है। जैसे यहां पे भी ये क्या शो कर रहा है, पूरे इस बी सरफेस का क्या शो कर रहा है, एरिया एलिमेंट का डायरेक्शन शो कर रहा है एन कैप, ठीक है। तो यहाँ पे अब डायरेक्शन दोनों के बीच में एंगल कितना बन रहा है, ई और एन कैप के बीच में 90 डिग्री बन रहा है, ठीक है। सेम वे यदि मैं ए पार्ट को देखूँ, मतलब उस तरफ का सेक्शन देखूँ जो एक हमने एलिमेंट लिया है, मतलब एक प्रकार का गॉसियन सरफेस जो लिया है, इस तरफ का यदि मैं सेक्शन देखूँ सिलेंड्रिकल में, तो यहाँ पे भी क्या होगा, जैसी ये कंडीशन है सेम वैसी कंडीशन होगी। इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन तो ऊपर की तरफ ही रहेगा, रेडियली आउटवर्ड, ये पॉजिटिव चार्ज, इसको मैं ऐसे देख रहा हूँ तो रेडियली आउटवर्ड। इस सरफेस का जो एलिमेंटल वेक्टर होगा या एरिया वेक्टर होगा आउटवर्ड नॉर्मल की तरफ जाएगा, मतलब ये एन कैप का डायरेक्शन, ये हमारे एन कैप का डायरेक्शन, ठीक है। मतलब छोटे से एलिमेंट का, छोटा सा एलिमेंट हम क्यों लिए हैं हर जगह, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है हम गॉस लॉ लगा के इंटीग्रेट करके ये पूरे बड़े-बड़े सरफेस तो बना ही लेंगे, ठीक है। इसलिए हम छोटा सा येलो येलो जो एलिमेंट है ये एज्यूम किए हैं यहाँ पे, ये तीनों छोटे-छोटे एलिमेंट लिए। जैसे कि इंटीग्रेट करेंगे वो यहाँ का पूरा सरफेस बन जाएगा, ये पूरा सर्कुलर सरफेस बन जाएगा और यहाँ का वो अपना सर्कुलर सरफेस बन जाएगा आराम से, ठीक है। तो यहाँ पे यदि मैं अब दोनों का डायरेक्शन देखूँ तो यहाँ पे भी दोनों का डायरेक्शन क्या है, ए वाले सरफेस में वो भी क्या है 90 डिग्री। इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच का डायरेक्शन दोनों का क्या है 90 डिग्री है, ठीक है। तो ये हमने तीन सरफेस देखा और तीनों सरफेस में ऐसी इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी, ऐसा एरिया एलिमेंटल का उसका डायरेक्शन रहेगा जब एक क्या हो लॉन्ग सर्कुलर वायर हो, थिन हो और वो उसमें क्या हो लीनियर चार्ज डेंसिटी हो, मतलब अंदर से क्या हो पूरा वो हो। इसकी जो लेंथ होगी वो क्या होगी हमारी एल, यहाँ पे लेंथ होगी, ये लेंथ क्या है हमारी एल, ठीक है। सेंटर से लेके सरफेस तक का डिस्टेंस क्या हो जा रहा है हमारा आर, ये आर को हमने डिनोट किया, पूरा पॉजिटिव चार्ज सी, ए और बी, ठीक है। तो डायग्राम हमें क्या हुआ समझ में आया। अब आगे बढ़ते हैं। अब हमें क्या करना है, इस जो सरफेस है इसकी हम क्या करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करेंगे गॉस लॉ की मदद से, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट देखते हैं, from symmetry the electric field, from symmetry the electric field is everywhere radially in the plane of cutting wire, in the plane of cutting wire normally and its magnitude only depend on the radial distance r, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो पूरे वायर में क्या है रेडियली है। ऑब्वियसली बात है एक पॉजिटिव चार्ज यदि रहता है तो उसमें क्या होती है रेडियल इलेक्ट्रिक फील्ड रहती है पूरी, तो क्या है पूरे वायर में क्या है रेडियली है, एवरीवेयर हर जगह है, ठीक है। कटिंग दी वायर नॉर्मली, मतलब वो वायर को क्या कर रही है नॉर्मली कट कर रही है हर जगह से। जैसे एक हमने जो सी सेक्शन पे देखा था नॉर्मली उसको क्या कर रही है वो कट कर रही है, और जो उसका मैग्नीट्यूड है इलेक्ट्रिक फील्ड का वो सिर्फ किस पे डिपेंड कर रहा है रेडियल डिस्टेंस आर पे डिपेंड कर रहा है। ऑब्वियसली बात है इलेक्ट्रिक फील्ड का जो बेसिक फॉर्मूला रहता है वो हमारा क्या रहता है E is equal to K, K क्या होता है हमारा कांस्टेंट जिसकी वैल्यू होती है nine into ten to the power nine Q by आर स्क्वायर, ये बेसिक फॉर्मूला रहता है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड तो हमें पता है आर स्क्वायर पे ही मैक्सिमम डिपेंड करता है। आर बढ़ेगा, जितना दूर जाते जाएंगे, जहां से जिस पॉइंट, जो सोर्स चार्ज से हम जितना दूर जाते जाएंगे सोर्स से, उतनी इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड तो आर पे डिपेंड करता ही है, और यहां पे भी क्या हो रहा है, आर पे डिपेंड कर रहा है। आगे जाके हम केसेस देखेंगे जहां पे डिपेंड नहीं करेगा, ठीक है। तो फर्स्ट लाइन में यही बोला कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो क्या है, हर तरफ एवरीवेयर क्या है, रेडियल है और प्लेन में है, cutting wire normally and its magnitude depend only on the radial distance R, ठीक है। यही चीज बोला तो वही हमें डायग्राम में दिखी है, रेडियली है पूरी इलेक्ट्रिक फील्ड और वो क्या कर रही है, नॉर्मली कट कर रही है इस सेक्शन को, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम गॉस लॉ से देखेंगे। From Gauss law phi E मतलब फ्लक्स पूरे सरफेस का, तीन सरफेस है यहाँ पे, तो पूरे सरफेस का फ्लक्स क्या होगा, surface integral E vector dot D S vector, ठीक है। ई क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर, जिसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों कंसीडर होगा, और डीएस क्या है हमारा, सरफेस वेक्टर, एरिया वेक्टर जिसको हम बोलते हैं, जिसको हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा है, जो क्या होता है एन कैप डीएस। वहां पे डीएस क्या होता है, वेक्टर फॉर्म में नहीं होता, मैग्नीट्यूड फॉर्म में होता है, ठीक है। तो सरफेस इंटीग्रल क्या होगा, ई इंटू डीएस। इसको यहाँ पे मैंने कैसे लिखा है, बोल्ड से मेंशन किया है, ठीक है। तो ये ये चीज भी आप ध्यान देखेंगे, मैं आपको बताते भी जाऊंगा कि कहां मैं बोल्ड से मेंशन कर रहा हूं, इसका मतलब वो वेक्टर फॉर्म में है, कहां मैं उसको नॉर्मली लिख रहा हूं, इसका मतलब वहां पे सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड फॉर्म है, ठीक है। तो यहां पे क्या होगा, जब आप कॉपी में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, E vector D S vector, ठीक है। और ये क्या होता है, इक्वल टू क्या होता है, वन अपॉन एप्सिलॉन टाइम्स क्या होता है, net charge enclosed within the system, जितना नेट चार्ज है सिस्टम के अंदर क्यू, वही होगा, ठीक है। यही गॉस लॉ है हमारी, यही हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा है, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। अब उसके बाद ये जो फाई है हमारा, मतलब फ्लक्स पूरे सरफेस का, जो तीन सरफेस यहां पे है, वो क्या होगा, सरफेस इंटीग्रेशन ईडीएस, यही वाली टर्म यहां पे है, और इसी को हम यही ये वाली टर्म ही यहीं पे है, और इसी को हम क्या लिख सकते हैं, डीएस की अब मैं क्या कर रहा हूं, यहां पे वैल्यू पुट कर रहा हूं, तो क्या हो जाएगा, एन कैप डीएस। यहां पे डीएस क्या है, वेक्टर फॉर्म में, यहां पे जब मैं डीएस लिखूंगा तो यहां पे उसके ऊपर मैं वेक्टर का एरो नहीं डालूंगा, और ये यहां पे क्या है, बोल्ड में भी नहीं है, आप देख सकते हैं ये वर्ड बोल्ड में है और ये यहां पे बोल्ड में नहीं है, तो यहां पे मैं वेक्टर का साइन लगाऊंगा, यहां नहीं लगाऊंगा, तो क्या हो जाएगा, E into N cap DS. यहां पे क्या है, दोनों का डॉट प्रोडक्ट है, यहां सिंपल मल्टीप्लीकेशन है, यहां पे ई बस क्या है, वेक्टर फॉर्म में, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड अभी वेक्टर फॉर्म में ही है यहाँ पे, तो इसी का क्या होगा, एन कैप डीएस होगा, और इसी को हम कॉस थीटा भी लिखते हैं। तो अभी हमने क्या करी, सिर्फ डीएस की वैल्यू पुट करी, मतलब एरिया वेक्टर की यहां पे वैल्यू पुट कर दी, एन कैप डीएस। डीएस के ऊपर भी वेक्टर साइन नहीं लगाऊंगा क्योंकि ये अब मैग्नीट्यूड के टर्म्स में है यहाँ पे, कि जितना भी वो एलिमेंट होगा उसका मैग्नीट्यूड, एन कैप उसका डायरेक्शन कंसीडर हो गया। जब ये दोनों को मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो ये वेक्टर क्वांटिटी बन जाएगी यहाँ पे, ठीक है।
सेकेंड स्टेप समझ में आया। अब उसके बाद हमें यहाँ पे पता है कि टोटल कितने सरफेसेस हो रहे हैं जहाँ से इलेक्ट्रिक फ़ील्ड निकलेगी। तीन सरफेस, ए जो येलो से दिख रहा है आपको, ए, बी और सी। तो तीनों सरफेस में हम क्या लिए हैं, छोटे छोटे एलिमेंट्स लिए हैं तीनों सरफेस। तो तीनों सरफेस का हम जब इंटीग्रेशन करेंगे एलिमेंट्स का, तो ये वाला इंटीग्रेशन करेंगे तो ये एलिमेंट बन जाएगा, इसका करेंगे तो ये पूरा उसका सर्कुलर एरिया बन जाएगा ऐसा वाला। इस एलिमेंट को मैं इंटीग्रेट करूँगा तो ये पूरा एरिया बन जाएगा, तो मेरे को पूरा फ्लक्स मिल जाएगा पूरे एरिया का। और उसी की मदद से हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक फ़ील्ड कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो थर्ड स्टेप देखते हैं अब हमारा। तो अब क्या किया मैंने, जो पूरा एक टर्म थी सरफेस इंटीग्रल की, उसको मैंने क्या किया, तीनों सरफेस जो है तीनों सरफेस को ले लिया। एक सरफेस मतलब पूरा सरफेस कंसीडर हो रहा था, यहाँ पे तीनों अपने अपने, फाई ई मतलब टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स, तो सरफेस इंटीग्रेशन किसका, ए वेक्टर का, मतलब जो ए वाला एरिया हमने कंसीडर किया उसका। सेम क्या टर्म होगी, वही होगी, E vector n cap ds, ds vector form में नहीं है। बी सरफेस को देखें अपन तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, E vector n cap ds. C surface के लिए क्या हो जाएगा, E vector n cap ds, ds यहाँ पे क्या है, वेक्टर फॉर्म में नहीं है। तो तीनों सरफेस का मैंने अपना अपना लिख लिया क्योंकि वो पूरे ओवरऑल सरफेस का है, ठीक है। ए बी सी, फिर से दिखा देता हूं, ए वाला एरिया, बी वाला और सी वाला, ठीक है। अभी उनके एलिमेंट्स हैं और इंटीग्रेशन करेंगे अब उनको ताकि वो पूरा सरफेस बना दे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, डायरेक्शन देखेंगे सबका, ए का, बी का और सी का। तो यहाँ पे जब हम रखते हैं एन कैप डीएस, तो यहाँ पे हम क्या रखते हैं, इलेक्ट्रिक फ़ील्ड और जो नॉर्मल वेक्टर है एरिया वेक्टर, उसके बीच का एंगल देखेंगे, क्योंकि हम उसको क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा के फॉर्म में लिख सकते हैं। जब दो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड का क्या होता है वो, यदि दो इलेक्ट्रिक दो वेक्टर का हमने डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो वो क्या हो जाता है, ईडीएस कॉस थीटा होता है वही। तो अब हम क्या करेंगे, एंगल देखेंगे। तो डायग्राम में देखते हैं एंगल सी सरफेस के लिए एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फ़ील्ड के बीच का एंगल क्या है हमारा, यहाँ पे जीरो डिग्री है। यहाँ पे दोनों के बीच का एंगल क्या है, जीरो डिग्री। यहाँ पे एंगल क्या है, इलेक्ट्रिक फ़ील्ड और एरिया वेक्टर के बीच का 90 डिग्री। यहाँ पे एंगल क्या है, यहाँ पे भी 90 डिग्री है दोनों के बीच का एंगल। तो ये जीरो डिग्री और दो क्या है हमारे 90 डिग्री, ठीक है। तो यही हम क्या करेंगे, इस अगले स्टेप में क्या करेंगे, एंगल्स रखेंगे, ठीक है। तो ए बी सी के लिए तीनों सरफेस को हम देख रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, ईडीएस। ईडीएस मतलब ये क्या है, पूरा ओरिजिनल, जो गॉस लॉ में ओरिजिनल रहता है, ये वही वाली टर्म है। यहाँ पे क्या है, दोनों वेक्टर फॉर्म में, तो surface integration of E vector ds vector क्या होगा, area A surface area A का, ठीक है। क्या लिख सकता हूँ मैं इसको, ई अभी क्या है वेक्टर फॉर्म में, डी अभी हट गया है क्योंकि अब डी का सिर्फ डीएस का क्या, एस का क्या रखा है हमने, सिर्फ मैग्नीट्यूड रखा है क्योंकि एंगल हमने रख दिया डायरेक्शन। क्या होगा, कॉस 90 डिग्री, ए का भी 90 डिग्री है, बी का भी 90 डिग्री है, ठीक है। सी का क्या है, जीरो डिग्री है, क्योंकि अभी हमने देखा सी बीच वाला सरफेस है तो जीरो डिग्री है, इधर वाला ए, इधर वाला बी, तो ए का भी 90 डिग्री, बी का भी 90 डिग्री।
ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे। तो surface integration of vector E ds vector equal to क्या हो जाएगा, अब ये क्या है, ये वाली टर्म क्या हो जाएगी, पूरी जीरो हो जाएगी। 90 डिग्री की वैल्यू क्या, जीरो, ये वाली टर्म भी क्या हो जाएगी, पूरी जीरो। इसका मतलब क्या है, जीरो हो जा रहा है दोनों, मतलब, नॉर्मल एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों 90 डिग्री बना रहे हैं। इसका मतलब क्या है, उस सरफेस से कोई फ्लक्स निकलेगा ही नहीं निकलेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड उसी के डायरेक्शन में, मतलब वो सरफेस के अंदर ही चलेगी। सेम जैसे हमने प्रीवियस वीडियो में इलेक्ट्रिक फ्लक्स में एंगल के बारे में देखा था कि पॉजिटिव है थीटा, तो थीटा यदि जीरो से बड़ा और 90 से छोटा है तो क्या आएगी, फ्लक्स की वैल्यू पॉजिटिव आएगी। 90 डिग्री से बड़ा हो गया और 80 डिग्री से छोटा हो गया तो नेगेटिव आएगी। एग्जैक्ट 90 डिग्री हो गया थीटा मतलब एन कैप के बीच का और इलेक्ट्रिक फील्ड का वेक्टर, तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, एग्जैक्ट 90 डिग्री हो गया तो। तो दोनों 90 डिग्री के केस में क्या हो जाएगा, मतलब सरफेस ए से और सरफेस बी से कोई भी फ्लक्स बाहर नहीं आएगा, सिर्फ कहां से बाहर आएगा, सी से ही बाहर आएगा, क्योंकि यहीं पे क्या है, दोनों सेम डायरेक्शन में है, एन कैप और ई का भी दोनों का क्या है, डायरेक्शन सेम है, तो सिर्फ इसी सरफेस से फ्लक्स बाहर आएगा, बाकी सब क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, फिर से देख, एक बार डायग्राम देख सकते हैं, इस सरफेस से कोई इलेक्ट्रिक फ्लक्स बाहर नहीं आएगा क्योंकि 90 डिग्री बन गया है। बी सरफेस से, ए सरफेस से भी कोई भी इलेक्ट्रिक फ्लक्स बाहर नहीं आएगा, सिर्फ कहां से बाहर आएगा, सी सरफेस से ही बाहर आएगा। ठीक है, क्योंकि यहीं पे जीरो डिग्री एंगल है दोनों एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में। ठीक है, और ये दोनों तो जीरो हो गया, और यहां पे क्या बचा, cos zero degree, cos zero degree की वैल्यू क्या, वन हो जाएगी। ये हो गया जीरो, ये टर्म भी हो गया जीरो, यहां पे इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। ठीक है, तो हमने लिख दिया। तो सरफेस इंटीग्रेशन ऑफ किसका, ई वेक्टर डीएस वेक्टर क्या हो जाएगा, सरफेस इंटीग्रेशन सिर्फ सी का, बाकी दोनों सरफेस से कोई फ्लक्स बाहर नहीं आ रहा है। ईडीएस इंटू वन, यहाँ पे क्या है, ई अभी भी वेक्टर फॉर्म में ही है। ठीक है, ई अभी इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर फॉर्म में ही है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब क्या होगा, सिर्फ डीएस लिख रहे हैं और ये डीएस क्या होगा, सिर्फ सी का होगा। तो यहाँ का अब हम क्या कर देंगे, इंटीग्रेट कर देंगे। इसका मतलब क्या है, ई बाहर आ जाएगा और सिर्फ यहाँ पे क्या बचेगा, यदि ये वाली टर्म को मैं ऐसे दिखाऊं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ई बाहर आ जाएगा, सरफेस इंटीग्रेशन रहेगा किसका, सिर्फ डीएस का। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिर्फ एस आ जाएगा, मतलब सरफेस एरिया। जब मैं इसको इंटीग्रेट कर दूंगा तो क्या आ जाएगा, सिर्फ एस आ जाएगा। ठीक है, तो सिर्फ एस आ जाएगा। डीएस का यदि मैं इंटीग्रेशन करूंगा तो सिर्फ एस, और एस क्या होगा, two pi R L, C का क्या, पूरा सरफेस एरिया, सी का क्या आ जाएगा, पूरा सरफेस एरिया आ जाएगा। मतलब ये वाला जो सी सेक्शन है, सर्कुलर सेक्शन, ऐसा वाला, जैसे ये पेन है, इसके मैं दो सेक्शन यहां से हटा दे रहा हूं, सिर्फ ये वाला सेक्शन ले रहा हूं, तो इसका क्या आ जाएगा, पूरा सरफेस एरिया। क्या सर्कुलर क्या हो जाएगा, टू पाई आर, और ये क्या है उसका एल, तो सरफेस एरिया आ गया टू पाई आर एल।
तो आ गया हमारा टू पाई आर एल ठीक है, तो ये बन गई हमारी इक्वेशन। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, charge enclosed in the cylinder. अब हम क्या करेंगे, जब हमारा ये एक एक्सप्रेशन निकल गया, ठीक है, सरफेस इंटीग्रेशन पूरा ईडीएस का हमें पता है कहां से फ्लक्स निकल रहा है, हमारा रिलेशन भी आ गया। तो अब हम चार्ज के बारे में देखेंगे, क्योंकि इसके बाद वाली टर्म क्या होती है, इक्वल टू क्या होता है, Q zero by Q by epsilon naught होता है यहाँ पे, Q by epsilon not होता है। तो अब हम बाजू वाली टर्म के बारे में बात करेंगे। तो charge enclosed in the cylinder क्या है, Q is equal to lambda L. Lambda क्या है यहाँ पे, लीनियर चार्ज डेंसिटी, जिसको हमने प्रीवियसली पढ़ा है, क्या होता है, lambda is equal to charge per unit length होता है। तो यहां से हम क्या कर रहे हैं, क्योंकि अंदर लीनियर चार्ज डेंसिटी है सर्कुलर वायर के अंदर, तो यहां से Q equal to क्या हो जाएगा, लैम्डा इंटू एल। ठीक है, तो क्या करेंगे, इसी में क्या करेंगे, अब हम पुट कर देंगे Q की वैल्यू, तो E is equal to क्या हो जाएगा। अब यहाँ पे E को हमने वेक्टर फॉर्म में नहीं लिखा, अब इसको नॉर्मल फॉर्म में लिख दिया। यहाँ पे E क्या है हमारा, वेक्टर फॉर्म में। ठीक है, अब हम नॉर्मल मैग्नीट्यूड फॉर्म में लिख देते हैं यहाँ पे, तो E is equal to क्या हो जाएगा, two pi R L equal to lambda L by epsilon zero. Epsilon zero क्या है, परमिटिविटी फ्री स्पेस की। अब मैं यहां से क्या करूंगा, इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करना है मेरे को, तो E equal to क्या हो जाएगा, lambda two pi R L इसके नीचे आ जाएगा, तो यहां से दिख ही रहा है मेरे को L और L क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो E is equal to क्या हो जाएगा, two pi epsilon zero R. तो ये क्या आ गई हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड आ गई किसी infinitely long thin circular charge wire. ठीक है, ये क्या आ गया, इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन आ गया हमारा infinitely long thin straight charge wire का, कि क्या होगा इलेक्ट्रिक फील्ड। और हमें यहां से दिख रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, आर के साथ है यहां पे। ठीक है, आर बढ़ेगा तो जैसे जैसे आर बढ़ते जाएगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होती जाएगी, यहाँ पे कम होती जाएगी, सिंपली दिख रहा है यहाँ पे। और लैम्डा के साथ है, सरफेस चार्ज डेंसिटी ज्यादा तो इलेक्ट्रिक फील्ड ज्यादा, तो ये क्या आ गया हमारा एक्सप्रेशन आ गया, E is equal to lambda upon two pi epsilon zero R. ये एक्सप्रेशन क्या है, इंपॉर्टेंट है, ये आपके लिए याद रखना जरूरी, क्योंकि न्यूमेरिकल्स में हम इसी को यूज करेंगे सीधा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब ये क्या है, नॉर्मल टर्म्स में लिखा है, इसका मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड के टर्म्स में लिखा है। वेक्टर फॉर्म में यदि हम देखना चाहें इस एक्सप्रेशन को, तो वेक्टोरियली, वेक्टर फॉर्म में, वेक्टोरियली का मतलब वेक्टर फॉर्म में, तो क्या हो जाएगा, ई वेक्टर इक्वल टू क्या, बोल्ड में मैंने लिखा है यहाँ पे, कॉपी में आप ऊपर साइन लगा सकते हैं, equal to lambda two pi epsilon zero R. और हम क्या करते हैं, डायरेक्शन देखने के लिए क्या करते हैं, हम यूनिट वेक्टर से क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। और यूनिट वेक्टर क्या होगा यहाँ का, आर कैप ही होगा, क्योंकि वो रेडियल डायरेक्शन में ही वेरी कर रहा है। ठीक है, तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कैसे वेरी कर रही है, रेडियल डायरेक्शन में ही वेरी कर रही है, मतलब आर जितना बढ़ेगा उतनी इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती जाएगी, देखिए रेडियल डायरेक्शन में ही है। ठीक है, तो आर जितना बढ़ेगा उसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, क्योंकि वो क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। ठीक है, तो आ गया हमारा एक्सप्रेशन। तो नेक्स्ट पॉइंट, The direction of electric field is radially outward. हमें पता है इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन क्या है, यहाँ पे रेडियली आउटवर्ड है from the positive line charge. यहाँ पे क्या है, लीनियर चार्ज डेंसिटी है और क्या है, पॉजिटिव चार्ज। तो पॉजिटिव चार्ज के लिए क्या होगा, रेडियली आउटवर्ड होगा, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड का। यदि नेगेटिव चार्ज आ गया तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन कहाँ होगा, रेडियली इनवर्ड होगा। फॉर नेगेटिव लाइन चार्ज, मतलब यदि नेगेटिव लीनियर चार्ज डेंसिटी हुई, मतलब वो जो पूरा पॉजिटिव था वायर वो पूरा नेगेटिव होता, तो वो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन क्या हो जाएगा, रेडियली इनवर्ड हो जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, जैसा एक नॉर्मल नेगेटिव चार्ज में फील्ड अंदर की तरफ आती है, सेम वही वाली condition. Thus electric field E, यहाँ पे क्या है, वेक्टर फॉर्म में, due to linear charge, electric field E linear charge के कारण क्या होती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, डिस्टेंस आर के, फ्रॉम दी लीनियर चार्ज, ठीक है। तो यही चीज हमने एक्सप्रेशन में देखी, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, आर के। The variation of electric field E with distance R is shown in the graph. अब हम दोनों का वेरिएशन देख सकते हैं यहाँ पे आर के साथ इलेक्ट्रिक फील्ड का, ठीक है। जैसे जैसे मैं क्या आऊंगा, आर मेरा बढ़ते जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती जाएगी, कम होते जाएगी, जैसे जैसे मेरा आर बढ़ते जाएगा, ठीक है। जैसे जैसे मेरा आर कम होते जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होती जाएगी, बढ़ते जाएगी। मतलब जितना मैं उस वायर के पास आऊंगा इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ज्यादा होगी, जितना उस वायर से मैं दूर जाते जाऊंगा, ठीक है, वही यहाँ पे ग्राफ में बता रहा है, जितना उस वायर से मैं दूर जाते जाऊंगा, मतलब आर बढ़ते जाएगा तो ई क्या होते जाएगा, कम होते जाएगा, आर कम हो रहा है तो ई क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है। तो ये क्या हुआ, हमें एक कर्व शो किया ई इलेक्ट्रिक फील्ड और आर से। तो ये क्या हो गया हमारा एक topic, ठीक है। दूसरा topic देखते हैं हम, field due to thin infinite plane sheet of charge. अभी हमने क्या देखा, एक वायर के लिए देखा। अब हमारा अगला topic क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड हम कैलकुलेट करेंगे किसके कारण, थिन इन्फिनाइट प्लेन। इन्फिनाइट क्या है, एक प्लेन है, जो ऐसा प्लेन है दो एक्सिस में है और वो क्या है, इन्फिनाइट है, ठीक है। शीट ऑफ चार्ज, प्लेन मतलब एक प्लेन एक ऐसी चीज होती है जिसकी विड्थ नहीं होती, सिर्फ उसकी लंबाई और चौड़ाई होती है, और वो क्या है, एक प्लेन है जो इन्फिनाइट है, ठीक है। डायग्राम से देखते हैं, डायग्राम समझते हैं कैसा प्लेन है। डायग्राम में जो आपको ब्लू रंग का प्लेन दिख रहा है ना, ऊपर में ये ऐसा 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 वाला सेक्शन है, इसका मतलब ही क्या है कि ये इन्फिनाइट प्लेन है। और इसमें हम कैसे इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करेंगे यदि कोई इन्फिनाइट प्लेन हो गया, और यहां पे देख के लग रहा है कि वो पूरा क्या है, पॉजिटिवली चार्ज्ड है। तो ऐसे केस में हम इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे कैलकुलेट करेंगे, अब हम ये देखेंगे, ठीक है। तो पहले थ्योरी पोर्शन देखते हैं, फिर मैं आपको डायग्राम बताता हूं। Let sigma be the surface charge density. Previous वाले केस में हम क्या देख रहे थे, लीनियर चार्ज डेंसिटी देखे थे। अभी यहां पे सिग्मा क्या है, सरफेस चार्ज डेंसिटी है हमारी, जो क्या होता है, charge per unit surface area of the sheet. Sigma क्या हो गई, सरफेस चार्ज डेंसिटी हो गई शीट की। फ्रॉम सिमेट्री सिमेट्री यूज करके हम क्या करेंगे, E on the either side of the sheet, मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी इस शीट के दोनों साइड, एक इस तरफ वाला साइड और एक उस तरफ वाला साइड, मतलब यदि मैं अपने हाथ को ही मैं शीट एज्यूम कर लूं तो एक ये वाला साइड और एक ये वाला साइड, दोनों साइड के इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में बोल रहा है, must be perpendicular to the plane of the sheet. क्या होगी, मस्ट क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी प्लेन ऑफ द शीट की, मतलब ये है तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा, ऐसे होगा, मेरे तरफ आएगा। इधर से देखूंगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा, ऐसे आएगा। ऑब्वियसली बात है, पॉजिटिवली चार्ज है तो आउटवर्ड बाहर की तरफ जाएगा वो, ठीक है। Having same magnitude at all points, ठीक है, सबका क्या होगा, एकदम चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, इसका मतलब सेम मैग्नीट्यूड होगा, कहीं भी ज्यादा कम ज्यादा चार्ज नहीं हो रहा है। इक्विडिस्टेंस फ्रॉम द शीट, क्या है, सारे चार्जेस क्या है, सेम मैग्नीट्यूड के इक्विडिस्टेंस में, मतलब कोई भी नॉन यूनिफॉर्म चार्ज नहीं है यहाँ, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, डायग्राम देखते हैं कि डायग्राम में क्या-क्या टर्म्स है। तो ये हो गई हमारी इन्फिनाइट प्लेन शीट, ठीक है। उसमें हम क्या किए हैं, एक येलो रंग का क्या ले ले रहे हैं, एक एलिमेंट ले ले रहे हैं, और ये एलिमेंट क्या है, सर्कुलर है, ठीक है। और ये जो सर्कुलर एलिमेंट है, मतलब जो आपको व्हाइट रंग का एक सर्कुलर सिलेंडर दिख रहा है ना, ये क्या है इस केस में हमारा गॉसियन सरफेस है। क्यों हम ऐसा कर रहे हैं, एक सर्कुलर एरिया लिए, गॉस थ्योरम लगाएंगे, इंटीग्रेट करेंगे तो वो तो पूरा प्लेन शीट बन ही जाएगा। और इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन के लिए हम क्या ले ले रहे हैं, एक सिलेंडर ले ले रहे हैं, क्योंकि हमें किसी एक डिस्टेंस are पे क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे दोनों तरफ, तो इसलिए हम क्या ले ले रहे हैं, ये जितना भी व्हाइट वाला पोर्शन है हमारा, ये क्या है हमारा व्हाइट वाला पोर्शन इस केस में क्या है हमारा गॉसियन सरफेस है, ठीक है। यही वाला हिस्सा कहां शो हो रहा है, इधर शो हो रहा है, और इसके जो पीछे वाला हिस्सा है वो क्या हो रहा है, यहां शो हो रहा है। मतलब ये तो इसका ये वाला हिस्सा ऐसे शो होगा और इसका इधर वाला हिस्सा ये, तो हम क्या कर रहे हैं, दोनों को एक प्रकार का प्रोजेक्ट करके शो कर रहे हैं। व्हाइट वाला एरिया क्या है हमारा, पूरा गॉसियन सरफेस जितना व्हाइट वाला एरिया दिख रहा है, ठीक है। प्लेट क्या है हमारी ब्लू वाली, छोटा सा एलिमेंट क्या है हमारा येलो जो हम लिए हैं, ठीक है। तो अब डायग्राम के बारे में देखते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन देखेंगे इस सरफेस से, तो क्या है वो ऐसे आउटवर्ड बाहर की तरफ जाएगी इलेक्ट्रिक फील्ड पॉजिटिव चार्ज के कारण, तो ये क्या हो गया हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इस एरिया का उस तरफ, मतलब राइट साइड वाले का, यदि मैं एरिया एलिमेंटल वेक्टर देखूंगा तो उसका डायरेक्शन भी इसी तरफ जाएगा, आउटवर्ड नॉर्मल, मतलब एन कैप, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड और एन कैप का डायरेक्शन क्या होगा, सेम होगा। सेम ऐसा इस तरफ होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड भी इस वाले सरफेस से क्या होगी, ऐसे आउटवर्ड बाहर आएगी, और यही क्या होगा, डायरेक्शन होगा क्या, एलिमेंटल वेक्टर का, उसका एन कैप का, मतलब ये जो येलो वाला है इसका एन कैप का डायरेक्शन, तो ये हो गया एन कैप इलेक्ट्रिक फील्ड। दोनों के बीच का एंगल क्या है, जीरो डिग्री, यहां पे भी और यहां पे भी दोनों के बीच का एंगल क्या है, जीरो डिग्री, इसका मतलब यहां से फ्लक्स पास होगा, ठीक है। ऊपर वाले सरफेस से क्या होगा, बिल्कुल फ्लक्स पास नहीं होगा, क्योंकि देखिए अब ये जो दूसरा जो मैं सरफेस लिया हूं सिलेंड्रिकल सरफेस, जो ऊपर वाला एरिया है ये वाला, ये वाला जो एरिया है, क्या यहाँ से इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा? बिल्कुल पास नहीं होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड और एन कैप का डायरेक्शन क्या है? 90 डिग्री। 90 डिग्री के केस में कोई भी फ्लक्स पास नहीं होता, कुछ नहीं होगी वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड। तो ये जो दोनों एन कैप सरफेस जो लिए हैं हमने, गॉसियन सरफेस का एन कैप, एन कैप, यहां से क्या होगा? कोई फ्लक्स पास नहीं होगा। बस उस एलिमेंटल एरिया का क्या दे रहा है वो? एरिया वेक्टर का डायरेक्शन शो कर रहा है, और ये शो करने से ही हमें पता चलेगा कि यहां से कोई फ्लक्स पास नहीं होगा, ठीक है। फिर उसके बाद डिस्टेंस यहां तक का आर डिस्टेंस क्या है इस तरफ, यहां पे जो हमने गॉसियन सरफेस लिया है, और आर डिस्टेंस इस पॉइंट से लेके यहां तक का हमारे गॉसियन सरफेस का, ठीक है। पूरी शीट क्या है? पॉजिटिवली चार्ज्ड, आप देख सकते हैं पॉजिटिव साइंस। ओके, आगे बढ़ते हैं, अब हम पॉइंट देखते हैं। फर्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है? We take a cylindrical cross section area A और उसकी लेंथ क्या है? Two R as Gaussian surface. यहां पे हमने क्या लिया है? एक सिलेंड्रिकल क्रॉस सेक्शनल एरिया लिया है गॉसियन सरफेस को, जिसका एरिया क्या है? ए, और उसकी लेंथ क्या है? टू आर है एज गॉसियन सरफेस, ठीक है। देख सकते हैं हम एरिया इसका हो जाएगा ये ए और लेंथ उसकी क्या हो जाएगी? टू आर, यहां से लेके यहां तक। मैंने बोला पूरा व्हाइट वाला एरिया क्या है हमारा? गॉसियन सरफेस, ठीक है। सेकेंड पॉइंट देखते हैं, on the curve, on the curved surface of the cylinder E and N cap are perpendicular to the to each other. Curved surface के बारे में बात करें, मतलब जो सिलेंड्रिकल का ये वाला सेक्शन है जहां पे एन कैप और इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन के बीच का एंगल क्या है? 90 डिग्री, वहां पे तो कोई भी फ्लक्स बाहर नहीं आएगा, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं, on the curved surface of the cylinder N cap E and N cap are perpendicular to each other. Perpendicular मतलब 90 डिग्री बनाएंगे दोनों, perpendicular to each other, therefore flux through curved surface is zero. Curved surface से फ्लक्स क्या होगा? जीरो। वही चीज मैंने आपको क्या करी डायग्राम में दिखाई। ये जो सरफेस है हमारा, ये वाला जो सरफेस है, इस सरफेस से क्या होगा? कोई भी फ्लक्स बाहर नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड और एन कैप के बीच का डायरेक्शन क्या है? 90 डिग्री। यहां से तो कोई भी फ्लक्स बाहर नहीं आएगा, ठीक है। वही चीज जो बोली वही यहाँ पे पॉइंट्स में बोल रहा है वो, ठीक है। फिर next point, flux through the flat surface. अब जो दो फ्लैट सरफेस है, मतलब ये जो मैंने एक सेक्शन लिया है सर्कुलर, ठीक है, एक इधर वाला फ्लैट सरफेस और एक पीछे वाला फ्लैट सरफेस, इन दोनों से ही इलेक्ट्रिक फ्लक्स बाहर आएगा। तो इसकी वैल्यू क्या होगी? ई ए और ई ए। यहां पे ई क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड। ए क्या बता रहा है? एरिया को शो कर रहा है। ई डी एस लिखते हैं हम नॉर्मली, ई डी एस लिखते हैं, ठीक है। और वो क्या रहता है? दोनों वेक्टर फॉर्म में रहता है, सिंपली मैग्नीट्यूड के फॉर्म में लिख दिया E into A, E into A. Electric field का डायरेक्शन वहां का एरिया, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन वहां का एरिया, और दोनों क्या है? दोनों सेम साइज के हैं, तो क्या होगा? इसलिए वो क्या हो जाएंगे? टू ई ए हो जाएंगे। वही ई डी एस जो हम वेक्टर फॉर्म में लिखते हैं उसको सिंपली वो लिख दिया यहाँ पे मैग्नीट्यूड के फॉर्म में, क्योंकि डी एस भी क्या होता है? डी एस भी एक प्रकार का एरिया ही तो होता है, ये भी एरिया का एलिमेंट होता है छोटा वाला। तो डी एस भी क्या होगा? डी ए बोल सकता हूं मैं उसको, छोटा एरिया एलिमेंट पूरा ले लूंगा तो वो क्या बन जाएगा? एरिया बन जाएगा। तो डी एस भी क्या है? एरिया ही है, इसलिए यहाँ पे वो क्या लिखा? ई ए। और दोनों सरफेस को मैं देखूंगा तो कितना हो जाएगा? टोटल टू ई ए हो जाएगा।
ठीक है, तो therefore electric flux over the entire surface of the cylinder, मतलब दोनों सरफेस में इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना हो जाएगा, over the entire surface of the cylinder क्या हो जाएगा, phi E equal to two E A. सीधा मैं कैलकुलेट कर लिया टू ई ए, ठीक है। तो टोटल चार्ज अब हम देखते हैं, टू ई ए वाला टर्म हो गया, अब इसके आगे वाली टर्म जो रहती है वो क्या, क्यू बाई एप्सिलॉन जीरो, उसके बारे में देखेंगे, क्योंकि वो गॉस लॉ में क्या रहता है, वो लास्ट टर्म रहती है। तो अब हम देखेंगे कि वो जो सरफेस लिए है उसके अंदर चार्ज कैसा एनक्लोज हो रहा है। तो total charge enclose by the cylinder क्या हो जाएगा, क्यू सिग्मा ए। सिग्मा क्या है यहाँ पे, सरफेस चार्ज डेंसिटी, क्योंकि सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होती है, चार्ज पर यूनिट क्या, सरफेस एरिया। ए बोलूं या एस बोलूं या डीएस बोलूं या डीक्यू बोलूं, सेम मतलब होगा सबका, ठीक है। Charge per unit surface area होता है। तो यहां से मैं क्यू लिख सकता हूं, क्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, सिग्मा इंटू ए। वही चीज यहां पे लिखी है, सिग्मा इंटू ए। सिग्मा क्या है यहाँ पे, surface charge density, surface charge density, ठीक है। अब उसके बाद गॉस लॉ लगाएंगे हम, अकॉर्डिंग टू गॉस लॉ, तो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फ्लक्स किसके बराबर होता है, वन बाई एप्सिलॉन टाइम्स कितना नेट चार्ज जो क्या हो रहा है अंदर आ रहा है गॉसियन सरफेस के, तो phi is equal to Q by epsilon zero, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो अब जब मैं यहाँ पे वैल्यू पुट करूंगा, ठीक है, क्यू की, तो क्यू क्या हो जाएगा, सिग्मा ए, और फाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये दोनों की मैं क्या करूंगा, अब वैल्यू पुट कर दूंगा, फाई की ये वाली वैल्यू और क्यू की क्या, सिग्मा बाई ए, ठीक है। दोनों वैल्यू पुट करते हैं तो देखते हैं क्या एक्सप्रेशन बनेगा। तो बन जाएगा two E A equal to sigma A by epsilon zero. Q की वैल्यू पुट कर दिया और यहाँ पे फ्लक्स की वैल्यू पुट कर दिया, इलेक्ट्रिक फ्लक्स की, two E A by sigma A by epsilon zero, ठीक है। और अच्छे से लिखेंगे इसको तो क्या हो जाएगा, यहां से एरिया और एरिया क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो सिग्मा क्या बचेगा, टू ई नीचे आ जाएगा, ई को यहीं छोड़ देंगे, मतलब हम इलेक्ट्रिक फील्ड ही कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। ये क्या है अभी मैग्नीट्यूड फॉर्म में, अभी ये वेक्टर फॉर्म में नहीं है यहाँ पे। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इक्वल टू क्या हो जाएगी, E is equal to sigma मतलब surface charge density divide by two epsilon zero. तो इस केस में हम देख रहे हैं कि अब यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, आर के लिए डिपेंडेंट नहीं है, मतलब आर पे डिपेंडेंट नहीं है कि कितना हम दूर ले रहे हैं उस पे डिपेंडेंट नहीं है इलेक्ट्रिक फील्ड। यहाँ पे वो सिर्फ किस पे डिपेंड कर रही है, सरफेस चार्ज डेंसिटी और परमिटिविटी फ्री स्पेस की। तो वही बोल रहा है E is independent of the R. यहाँ पे प्रीवियस केस में देखे थे हम लॉन्ग वायर के केस में कि क्या था, आर पे डिपेंडेंट थी इलेक्ट्रिक फील्ड, बट यहां पे नहीं है। तो E is independent of R, the distance of the point from the plane charge sheet. R का मतलब क्या बता रहा है ये, the distance of the point from the charge sheet, मतलब ये चार्ज शीट थी, कौन से जगह में पॉइंट आता है उस पे इंडिपेंडेंट है। इलेक्ट्रिक फील्ड को कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी भी पॉइंट पे निकालो, वो अपना सिग्मा और एप्सिलॉन जीरो पे डिपेंड करेगी। प्रीवियस केस में देखे थे हम आर पे डिपेंड कर रही थी वो, ठीक है। तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, ये एक्सप्रेशन क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड हम अभी न्यूमेरिकल भी बनाएंगे। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन क्या होगा, sigma by two epsilon zero.
ठीक है, ये किसका केस था हमारा? Field due to thin infinite plane sheet of charge. Okay, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करते हैं, field due to uniformly charge thin spherical shell. अब हम क्या करेंगे, एक स्फेरिकल शेल ले लेंगे और इसमें देखेंगे हम गॉसियन सरफेस बना के कि बाहर क्या इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, अंदर में क्या इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, ये सब चीजों को अब हम क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। उसके तीन केस में कैलकुलेट करेंगे, एक उसके सरफेस में क्या इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, यदि मैं उस चार्ज स्फीयर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालता हूं तो क्या होगी, उस चार्ज स्फीयर से कोई एक आर डिस्टेंस पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालता हूं तब उसकी वैल्यू क्या होगी, ये चीज हम यहां पे देखेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं ये वाला topic. Field, electric field calculate करेंगे हम ड्यू टू यूनिफॉर्मली चार्ज, पूरा यूनिफॉर्मली चार्ज है मतलब पूरा यूनिफॉर्म चार्ज है, ठीक है, कहीं भी वेरी नहीं कर रहे हो चार्ज की वैल्यू। थिन स्फेरिकल शेल, ठीक है, क्या है, थिन स्फेरिकल शेल है, होलो है। ठीक है, तो शुरू करते हैं, लेट सिग्मा। अब इसमें भी क्या होगा, अंदर क्या है, एक प्रकार का होलो है ना, तो होलो में तो हम हमेशा सरफेस चार्ज डेंसिटी लेते हैं, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी तो ये सब के केस में आएगी ही नहीं आएगी। और जब हम वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी के बारे में पढ़ रहे थे तो मैंने आपको वहां पे बताया था कि उस केस में क्या होता है, वो नॉन कंडक्टिंग स्फीयर होता है, कंडक्टिंग स्फीयर नहीं होता। तो यहां पे भी हम स्फीयर ले रहे हैं और सिर्फ सरफेस चार्ज डेंसिटी तक ही यूज करेंगे, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी यूज ही नहीं करेंगे। वो सिर्फ किस केस में आती है, नॉन कंडक्टिंग स्फीयर के केस में आती है। तो सिग्मा क्या हो जाएगा, यूनिफॉर्म है सरफेस चार्ज डेंसिटी, ठीक है, यूनिफॉर्मली पूरा चार्ज है ये, of a thin spherical shell, hollow है मतलब होलो स्फीयर है ये, ऑफ रेडियस आर, ठीक है, ये जो ब्लू वाला है यही क्या है हमारा पूरा चार्ज्ड होलो स्फीयर है, जिसका रेडियस क्या है हमारा आर है। ठीक है, द गॉसियन सरफेस, अब यदि हम यहाँ पे गॉसियन सरफेस लेंगे तो वो क्या होगा, एक प्रकार का स्फेरिकल सरफेस ही होगा, centred at the centre of the shell. तो ये जो व्हाइट वाला क्या है हमारा गॉसियन सरफेस, मैं सारी चीजें सेम फॉलो करता हूं, हर जगह हम तीनों केसेस में गॉसियन सरफेस को व्हाइट से ही बनाए। ठीक है, तो यहां पे जो ये व्हाइट वाला आउटर लाइन है ये क्या है हमारा गॉसियन सरफेस हम कंसीडर कर रहे हैं। ठीक है, डायग्राम को देखते हैं, ये पूरा व्हाइट क्या है हमारा गॉसियन सरफेस, ये हो गया हमारा होलो स्फीयर जो क्या है, जिसमें क्या है यूनिफॉर्म सरफेस चार्ज डेंसिटी है। इस जो स्फीयर है इसका रेडियस क्या है हमारा आर, सेंटर है उसका ओ, और ये जो आर है हमारा जो ग्रीन रंग से शो है ये क्या है, गॉसियन सरफेस का क्या है, रेडियस है। ठीक है, अब हम गॉसियन सरफेस में एक येलो रंग का एलिमेंट ले ले रहे हैं, ये जो येलो रंग का शो है ये क्या है, एलिमेंट ले ले रहे हैं। ठीक है, इस एलिमेंट में यदि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन देखूं तो हर तरफ से क्या होगी, रेडियली आउटवर्ड ही निकलेगी इलेक्ट्रिक फील्ड। यदि अंदर पूरा पॉजिटिवली चार्ज स्फीयर है, नेगेटिवली चार्ज होता तो अंदर की तरफ आती। तो ये क्या है हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन, रेड वाला एरो। ठीक है, इस छोटे से एलिमेंट का मैं एरिया वेक्टर लूंगा तो वो क्या हो जाएगा, डी एस वेक्टर। ठीक है, और उसका डायरेक्शन भी क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्टर के साथ ही होगा डायरेक्शन, रेडियली नॉर्मली आउटवर्ड ही होगा इसका डायरेक्शन। तो डीएस क्या है इस छोटे से एलिमेंट का एरिया वेक्टर।
ठीक है, प्लस क्या है, पूरा पॉजिटिवली चार्ज है। ठीक है, अब इसमें देखते हैं हम कैसे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे। तो फर्स्ट केस, फर्स्ट केस हमारा क्या है, at a point outside the shell, मतलब जो गॉसियन सरफेस का रेडियस है वो स्फीयर के रेडियस से ज्यादा है। सेम जो यहाँ पे केस दिख रहा है, मतलब अब हम क्या करेंगे, इस यूनिफॉर्मली चार्ज होलो स्फीयर के कारण एक बाहर एक सरफेस में एक कोई आर डिस्टेंस पे हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड को क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, तो केस वन देखते हैं हमारा, at a point outside the shell, shell के बाहर, चार्ज शेल के बाहर, तो जो गॉसियन सरफेस का रेडियस है वो क्या होगा, स्फीयर के रेडियस से ज्यादा होगा। ठीक है, तो since E and ds are in the same direction, दिख रहा है हमें इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर का डायरेक्शन क्या है, सेम है, तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना होगा। अब ये क्या है, फाई मतलब पूरे स्फीयर का इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सरफेस इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, किसका, ई वेक्टर डीएस वेक्टर का। मैंने बोल्ड से लिखा है, तो जब बोल्ड लिखेंगे तो ऊपर वेक्टर साइन नहीं लगाएंगे, मैं आपके लिए वेक्टर साइन लगा रहा हूं कि जब आप कॉपी में लिखें तो ऐसे वेक्टर साइन लगा के लिखें, एग्जाम में भी लिखेंगे तो आप ऊपर में वेक्टर साइन लगाइए, उससे क्या होगा, एकदम एक्सप्रेशन मतलब इंप्रेशन बहुत अच्छा पड़ेगा, लगेगा कि आपको पूरी चीजें एकदम क्लियरली पता है। तो क्या होता है, गॉस लॉ के हिसाब से one upon epsilon times net charge enclose within the system, तो क्यू क्या है हमारा, जो अंदर चार्ज है। तो और हम क्या बोल सकते हैं इसको, दूसरे टर्म्स में देखें तो हम क्या बोल सकते हैं, E is equal to क्या हो जाएगा, अब क्या होगा, स्फीयर का सरफेस एरिया लेंगे यहाँ पे, तो स्फीयर का पूरा सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, four pi r square, E is equal to four pi r square, integrate कर दिए हैं अभी यहाँ पे, डीएस को इंटीग्रेट करेंगे तो एस आएगा सिर्फ, एस मतलब सरफेस एरिया स्फीयर का, वो क्या हो जाएगा, four pi r square equal to epsilon Q upon epsilon zero. ये क्या बन गया हमारा एक्सप्रेशन। ठीक है, अब यदि यहां से मैं E की वैल्यू निकालूं, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकालूं, सिर्फ मैग्नीट्यूड के टर्म्स में बात कर रहा हूं, तो क्या हो जाएगी, Q upon four pi epsilon zero r square. यहां पे क्या हो रहा है, देखिए आर पे डिपेंड कर रही है अब इलेक्ट्रिक फील्ड, जैसे जैसे आर बढ़ेगा स्क्वायर के फॉर्म में क्या होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड कम होने लग जाएगी, मतलब स्फीयर से मैं जितना दूर जाते जाता हूं इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कम होते जाएगी। तो ये एक्सप्रेशन क्या होगा, आपको याद रखना पड़ेगा, ये एक्सप्रेशन यूज होगा न्यूमेरिकल बनाने के लिए। ठीक है, इसी को यदि, ठीक है, अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, यहाँ पे मैं क्यू में क्यू की वैल्यू रख दूंगा सरफेस चार्ज डेंसिटी के टर्म्स में, तो क्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, sigma equal to four pi r square. क्यों? क्योंकि सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होती है, charge per unit surface area. ठीक है, और यहाँ पे एरिया किसका होगा, स्फीयर का होगा, होलो स्फीयर का, तो उसका सरफेस एरिया क्या होगा, फोर पाई आर स्क्वायर. तो मैं क्या करूंगा, अब क्यू की वैल्यू पुट कर दूंगा सीधा इस एक्सप्रेशन में। ठीक है, इस एक्सप्रेशन में मैं क्या करूंगा, क्यू की वैल्यू पुट कर दूंगा, तो क्या क्या कट जाएगा मेरा, यहीं से ये दोनों को मैं कंपेयर करूं, फोर पाई फोर पाई क्या हो जाएगा मेरा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या बचेगा बस सिग्मा, सिग्मा ऊपर का आर स्क्वायर, आर स्क्वायर, नीचे का एप्सिलॉन जीरो और यहां का स्मॉल are का स्क्वायर। तो ये क्या बन गया मेरा एक्सप्रेशन बन गया, एक और एक्सप्रेशन इलेक्ट्रिक फील्ड का।
दोनों एक्सप्रेशन क्या है? दोनों एक्सप्रेशन यूजफुल है हमारे लिए। एक, जब अंदर चार्ज होगा स्फीयर के तो कैसे निकालेंगे? एक, जब हमें सरफेस चार्ज डेंसिटी पता होगी तब हम कैसे निकालेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड। ठीक है, वेक्टरली बात करें, वेक्टर्स के टर्म में बात करें तो क्या हो जाएगा? ई वेक्टर, मैंने बोल्ड से लिखा है, एरो लगाने की जरूरत नहीं है आपके लिए, आप ऐसे लिखेंगे कॉपी में। ई वेक्टर क्या हो जाएगा? Surface charge density R square by epsilon zero R square. और वेक्टर फॉर्म में शो करने के लिए हम क्या करते हैं, उसके यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, जो क्या होगा, आर कैप होगा, क्योंकि रेडियल डायरेक्शन में ही है इलेक्ट्रिक फील्ड पूरी। तो ये क्या आ गया हमारा, वेक्टर फॉर्म में आ गया। तो ये दोनों फॉर्मूले क्या है हमारे लिए, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो अभी हमने क्या देखा, फर्स्ट केस देखा। इस केस में क्या था, गॉसियन सरफेस हमारे स्फेरिकल शेल से बढ़ा था। अब हम नेक्स्ट केस देखेंगे कि गॉसियन सरफेस यदि इस, एग्जैक्टली इसी के ऊपर ओवरलैप कर दिया, मतलब जो ये स्मॉल are है वो किसके बराबर हो जाएगा, कैपिटल आर के बराबर हो जाएगा। ठीक है, केस टू देखते हैं। At a point on the surface of the shell, मतलब जो पॉइंट, जिस पॉइंट पे हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे ना, वो क्या होगी, शेल के सरफेस में ही होगी, जो चार्ज हमारा होलोस्फीयर है उसके शेल में ही होगी। इसका मतलब जो गॉसियन सरफेस का रेडियस है वो किसके बराबर हो जाएगा, स्फेरिकल सेल के, स्फेरिकल जो हमारा शेल है उसके रेडियस के बराबर हो जाएगा। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में यदि हम एक्सप्रेशन निकालेंगे तो ऊपर वाला एक्सप्रेशन देखते हैं क्या था, Q is equal to four pi epsilon zero R square, ये हमारा एक्सप्रेशन आया था। सेम ये कौन सा था, R किसका रेडियस था, गॉसियन सरफेस का रेडियस था। अगले वाले केस में क्या हो रहा है, Gaussian surface just spherical shell के ऊपर आ रहा है, तो ये R replace होके क्या हो जाएगा हमारा, कैपिटल R हो जाएगा, क्योंकि R equal to R. तो ये क्या बन गया हमारा एक्सप्रेशन, एकदम सेम R पे। ठीक है, मतलब स्फीयर का रेडियस आ गया। ठीक है, सरफेस चार्ज डेंसिटी के टर्म में बात करें तो ये क्या होगा, Q is sigma equal to क्या होता है, Q by A होता है। ठीक है, Q by A होता है हमारा। अब यहां से मैं Q निकालू तो क्या हो जाएगा, सिग्मा इंटू A, A क्या होगा हमारा फोर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। इस टर्म को मैं क्या करूंगा, यहाँ पे पुट कर दूंगा तो मेरा क्या कैंसिल आउट हो जाएगा, four pi four pi cancel out हो जाएगा, और आर स्क्वायर आर स्क्वायर भी कैंसिल आउट हो जाएगा। तो सिर्फ क्या बचेगा हमारा, E is equal to sigma upon epsilon zero. ठीक है, किस केस में, जब एकदम गॉसियन सरफेस ओवरलैप कर जाएगा शेल के साथ। थर्ड केस देखते हैं, जब हम गॉसियन सरफेस को स्फेरिकल शेल के अंदर ले लेंगे। थर्ड केस देखते हैं, case three, at a point inside the shell. अब हम क्या कर रहे हैं, शेल के अंदर अपना गॉसियन सरफेस ले रहे हैं। इसका मतलब जो गॉसियन सरफेस का रेडियस होगा, गॉसियन सरफेस मतलब जो गॉसियन स्फीयर ले रहे हैं हम, उसका जो रेडियस होगा वो क्या होगा, स्फेरिकल जो शेल है उससे छोटा होगा। देख सकते हैं डायग्राम में, आर क्या है, छोटा है किससे, कैपिटल आर से, जो स्फेरिकल रेडियस है। तो ये हो गया हमारा पूरा चार्ज स्फीयर। ठीक है, अंदर में व्हाइट वाला हमारा गॉसियन सरफेस हो गया, ठीक है, जिसका रेडियस है हमारा ग्रीन रंग का आर, कैपिटल आर क्या है? स्पीयर का रेडियस है जो चार्ज्ड है। इस गॉसियन सरफेस में मैं एक येलो रंग का छोटा सा एलिमेंट ले रहा हूं। इस एलिमेंट में इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इस तरफ ही होगा, रेडियली आउटवर्ड ही होगा, और डीएस क्या होगा यहाँ का? Area elemental vector, small element का एरिया वेक्टर। ठीक है, इस केस में देखते हैं तो ऑब्वियस ही बात है जीरो होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फ्लक्स या हम जब गॉस लॉ लगाते हैं तो क्लोज सरफेस के अंदर चार्ज होना चाहिए, वरना क्या हो जाता है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स जीरो हो जाता है। तो here the charge inside the Gaussian surface क्या है, क्यू क्या है, जीरो, मतलब गॉसियन सरफेस के अंदर कोई चार्ज है क्या? यहाँ पे कुछ भी नहीं है, पूरा चार्ज तो बाहर है। ठीक है, तो इस केस में क्या हो जाएगा, E is equal to क्या हो जाएगा, four pi r square equal to zero. यहाँ पे क्या होता है, क्यू बाई एप्सिलॉन जीरो होता है, तो क्या हो जाएगी टर्म, जीरो हो जाएगी। इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। मतलब एक चार्ज कंडक्टर के अंदर की इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, जीरो होती है। यही चीज हमने कहां देखी, जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पढ़ रहे थे तो वहां पे हमने कंडक्टर की प्रॉपर्टीज में पढ़ा था कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कंडक्टर के अंदर से पास नहीं होती। इसका मतलब किसी भी कंडक्टर के अंदर, चार्ज कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाती है, जीरो। तो अंदर में जो मैं गॉसियन सरफेस लिया हूं और इस पॉइंट पे मैं कहीं भी इलेक्ट्रिक फील्ड निकालूंगा तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ठीक है, तो अभी हमने क्या पूरा पढ़ा, तीन केस के बारे में। जब बाहर था गॉसियन सरफेस तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आर के साथ वेरी कर रही थी, सरफेस में आ गया तो उसके आर से वेरी करने लग गई, मतलब इसके आर पे डिपेंड हो गई, अंदर आ गया तो खत्म हो गई। ठीक है, अब इसी को हम क्या देखते हैं, ग्राफ के फॉर्म में देखते हैं। तो ये सब एक्सप्रेशन आपके लिए याद रखना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो रिजल्ट्स के बारे में बात करते हैं पूरा overall. First point, this important results, ये जो हमारे रिजल्ट्स आए हैं is a direct consequence of Gauss law. Direct consequence क्या है, गॉस लॉ का, वही लगा के हम प्रूव कर रहे हैं, विच फॉलोज कूलम्स लॉ। अब ये सब चीजें कहां से आई, बेसिक्स कहां से आया, कूलम्स लॉ से आया। The experimental verification of this results confirm one by r square dependency in Coulomb's law. तो जो अभी हमने प्रूव किया, हमने देखा इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो रही है, वन बाई आर स्क्वायर पे क्या कर रही है, डिपेंड कर रही है, या तो जीरो हो जा रही है, आर पे तो डिपेंड कर ही रही है वो। ठीक है, तो ये क्या करता है, कूलम्स लॉ को भी क्या करता है, वेरीफाई करता है, जिसमें भी क्या होता है, फोर्स ऊपर में दोनों चार्जेस का मल्टीप्लीकेशन, नीचे क्या होती है, वन बाई आर स्क्वायर रहती है फोर्स, और एक प्रकार से इलेक्ट्रिक फील्ड वही होती है। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी मतलब क्या होती है, force experience by per unit positive test charge. तो the variation of electric field intensity, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का variation, force experience by per unit positive test charge with distance, with distance from the centre of a uniformly charged sphere shell is shown in the figure. ठीक है, अब फिगर देखते हैं हम।
फिगर को देखेंगे तो क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड हमारी वाई एक्सिस में और एक्स एक्सिस में क्या हमारा रेडियस। तो अंदर क्या थी, स्फीयर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो थी, ठीक है। तो आर से छोटा हुआ गॉसियन सरफेस, मतलब जो ये आर क्या है, ये गॉसियन सरफेस का रेडियस बता रहा है। यदि ये स्फीयर के रेडियस से छोटा हुआ इस जगह आया तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, पूरे इस एरिया में जीरो हो जाएगी। जैसे ही इससे बड़ा हुआ तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, कम होना शुरू हो जाएगी। मतलब जस्ट जो स्फीयर का जो होलो चार्ज अपना स्फेरिकल शेल था उसके सरफेस में इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होगी, मैक्स होगी, मैक्सिमम होगी उसके सरफेस में इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू, ठीक है। और जैसे जैसे मैं उसके सरफेस से दूर जाते जाऊंगा इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होने लग जाएगी, कम होने लग जाएगी, ठीक है। पास आऊंगा जितना उसके सरफेस के इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती जाएगी, ज्यादा होती जाएगी। तो ये ग्राफ आपको समझ में आया। यदि अंदर में निकाला, यदि आर से यदि छोटा मेरा आर रहा तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, अंदर मतलब चार्ज कंडक्टर के अंदर जीरो, और उसके सरफेस में मैक्सिमम होगी। जैसे जैसे मैं उसके सरफेस से अपने एक पॉइंट दूर लेते जाऊंगा, ये चार्ज स्फीयर है अपना, जैसे जैसे मैं इसके सरफेस से दूर जाते जाऊंगा इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती जाएगी, कम होने लग जाएगी। तो ये क्या था हमारा इसका रिजल्ट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं एग्जाम्पल्स, कुछ क्वेश्चंस बनाते हैं इससे रिलेटेड, ठीक है। तो आगे बढ़ेंगे, अब हम क्या करेंगे, न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। देखते हैं जो अभी हमने टॉपिक पढ़ा उसी से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना, क्या बोल रहा है, अ होलो चार्ज कंडक्टर, एक होलो चार्ज कंडक्टर है, has a tiny hole cut into its surface. एक होलो चार्ज कंडक्टर है जिसमें क्या है, एक टाइनी होल हम क्या कर दें, छोटा सा होल क्या कर दिए, कट कर दिए। Show that electric field in the hole, electric field hole के अंदर क्या है हमारी, sigma is equal to two epsilon naught n cap, ठीक है। तो इसको यदि मैं और अच्छे से लिखूं, यदि आपको नहीं दिख रहा है तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या बोल रहा है, होल के अंदर क्या होगी, sigma by two epsilon naught, पूरे का क्या होगा, एन कैप। ये चीज क्या करने बोल रहा है, हमें शो करने बोल रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड होल के अंदर इतनी होगी, बताओ। वेयर एन कैप क्या है, is the unit vector in outward direction. N cap क्या है हमारा, यूनिट वेक्टर है आउटवर्ड डायरेक्शन में, and sigma is the surface charge density near the hole. Sigma क्या है हमारी, सरफेस चार्ज डेंसिटी है होल के पास में, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। हमें क्या करना है, होल के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करनी है और उसका हमें एक्सप्रेशन दिया है, उसी को हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। यदि यहाँ पे आपको नहीं अच्छे समझ में आ रहा तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं, sigma divide by two epsilon naught, इसका क्या डायरेक्शन एन कैप, जो क्या है आउटवर्ड नॉर्मल। ये चीज क्या करनी है हमें, प्रूफ करनी है, ठीक है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, चलिए देखते हैं। तो फर्स्ट हम लिखते हैं अकॉर्डिंग टू Gauss law, Gauss law के यदि हम हिसाब से देखें तो क्या होता है, electric flux phi equal to क्या होता है हमारा, surface integration E vector dot ds vector equal to क्या होता है, क्यू बाई एप्सिलॉन जीरो। ठीक है, ये होती है हमारी गॉस लॉ के अकॉर्डिंग। अब यदि यहाँ पे मैं इसका डॉट प्रोडक्ट को यदि मैं सॉल्व करूं तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूं, यदि दो जो चीज के बीच में क्या है डॉट प्रोडक्ट है तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूं E ds cos theta, इसको मैं लिख सकता हूं इक्वल टू क्या हो जाएगा क्यू बाई एप्सिलॉन जीरो। और क्यू को मैं क्या लिख सकता हूं, सरफेस चार्ज डेंसिटी के फॉर्म में लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं। कैसे, क्योंकि सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होती है, सिग्मा इज इक्वल टू क्या होता है, क्यू बाई सरफेस एरिया होता है एस, या हम क्या बोल सकते हैं क्यू बाई ए उसको बोल सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। और स्मॉल होल का एरिया है तो यहां पे मैं उसको डी एस भी लिख सकता हूं, ए लिखूं, डी ए लिखूं, एरिया लिखूं, सरफेस ही होगा, एरिया ही होगा वो। तो क्या हो जाएगा, E D S cos theta equal to sigma D S by epsilon zero, ये वाली टर्म आ जाएगी हमारी। अब यहां से मैं देखूं तो डीएस डीएस क्या हो जाएगा हमारा, कैंसिल आउट हो जाएगा, और आउटवर्ड नॉर्मल की तरफ है तो उसके कारण क्या होगा, जो थीटा होगा वो हमारा क्या होगा, जीरो डिग्री हो जाएगा। थीटा क्या हो जाएगा हमारा, जीरो डिग्री हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि आउटवर्ड नॉर्मल है। ठीक है, थीटा हो जाएगा हमारा जीरो डिग्री, तो कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, डीएस डीएस क्या हो जाएगा हमारा, कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ से, डीएस और डीएस क्या हो जाएंगे हमारे, कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो एक्सप्रेशन क्या बनेगा हमारा, यदि मैं इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में बात करूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, डीएस कैंसिल आउट होगा यहां से, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगी सिग्मा बाई एप्सिलॉन जीरो। ये क्या आ जाएगा हमारा, इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन आ जाएगा। और वो जो बॉडी है, जो चार्ज कंडक्टर है, होलो चार्ज कंडक्टर, उसकी ये क्या हो जाएगा, बाहर की क्या आ जाएगी, इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन आ जाएगा। ठीक है, नोट कर सकते हैं आप रब करके। अब यहां पे हम डायग्राम देखते हैं, तो डायग्राम कैसा है, ये है हमारा सरफेस और यहां पे क्या है, एक तो होल है, यहां का एन कैप डायरेक्शन और इधर क्या इलेक्ट्रिक फील्ड। ये क्या है हमारा होल है, जिसके जिसके अंदर क्या प्रूव करना है हमें, इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन प्रूव करना है, two epsilon zero N cap, इस होल के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये चीज हमें प्रूव करनी है। ठीक है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का हमारा एक्सप्रेशन भी आ गया है, इसके बाहर का कितना, E sigma by epsilon zero. अब ये क्या है, ये इसके बाहर के सरफेस की इलेक्ट्रिक फील्ड है। ठीक है, किसी भी पॉइंट पे यदि मैं सरफेस लेता हूं, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी ये दोनों का सुपरपोजिशन होगी, इस चार्ज कंडक्टर के कारण और जो होल है, यदि मैं इस होल को फिल कर देता हूं तो फिल्ड अप होल के कारण। अब यदि इसी होल के मैं अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड देखूं तो क्या होगी, मैग्नीट्यूड तो सेम रहेगा मगर क्या होगा, डायरेक्शन अलग रहेगा। अब मैं इसी होल को मैं यहां पे ऐसे बनाता हूं, ठीक है, तो इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन कैसा होगा, मैग्नीट्यूड तो सेम रहेगा क्योंकि क्या है, इसके हर तरफ चार्ज है, तो डायरेक्शन तो अपोजिट रहेगा, मगर क्या होगा, मैग्नीट्यूड सेम होगा। तो इसका मतलब जो बाहर की इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, वो क्या होगी, दोनों का सुपर पोजिशन होगी। मतलब मैं कैसे लिख सकता हूं, ई उस सरफेस की कंडक्टर की और ई डैश यदि मैं बोलूं होल, होल की, तो इसका एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, सिग्मा बाई एप्सिलॉन जीरो। और दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड सेम होगी, बस क्या होगा, होल के अंदर उनका डायरेक्शन अलग होगा, मगर बाहर में क्या होगा, दोनों का डायरेक्शन सेम होगा। तो इसको मैं लिख सकता हूं टू इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगी, मतलब दो दुगनी हो जाएगी, वो सेम ही रहेगी दोनों बाई एप्सिलॉन जीरो। तो होल के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, E is equal to sigma by two epsilon zero. ठीक है, डायरेक्शन के बारे में बात करें तो क्या हो जाएगा हमारा एन कैप, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, वेक्टर क्वांटिटी में यहाँ पे शो हो जाएगी। तो इससे क्या हो गया हमारा, ये बन गया हमारा एक्सप्रेशन। तो ये क्या हो गया हमारा सॉल्व। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a point charge causes an electric flux of minus three into ten to the power minus four newton metre square per coulomb. एक पॉइंट चार्ज क्या कर रहा है, इतना इलेक्ट्रिक फ्लक्स जनरेट कर रहा है to pass through a spherical Gaussian surface. एक स्फेरिकल गॉसियन सरफेस से क्या हो रहा है, ये पास हो रहा है। फर्स्ट हमें क्या निकालने बोला, calculate the value of point charge. ठीक है, एक पॉइंट चार्ज है जो स्फेरिकल गॉसियन सरफेस के अंदर रखा है और इतना फ्लक्स जनरेट कर रहा है। हमें क्या बोला फर्स्ट पॉइंट में, पॉइंट चार्ज की वैल्यू कैलकुलेट करो। सेकंड क्या बोला, if the radius of the Gaussian surface is doubled, यदि एक गॉसियन सरफेस का मैं रेडियल, रेडियस डबल कर देता हूं तो how much flux would pass through the surface, तब कितना फ्लक्स क्या होगा, पास होगा, ये चीज निकालने बोला। ठीक है, तो चलिए सॉल्व करते हैं इसको। फर्स्ट हमारी गिवन वैल्यूज देखते हैं क्या बोल रहा है। क्यू कितना दिया हुआ है हमें, चार्ज हमें कितना दिया, इलेक्ट्रिक फ्लक्स की वैल्यू दी है हमें। ठीक है, मतलब फाई ई इलेक्ट्रिक फ्लक्स की हमें वैल्यू दी है कितनी, minus three into ten to the power minus fourteen newton metre square per coulomb. ठीक है, हमें क्या निकालने बोला है फर्स्ट पॉइंट में, वैल्यू निकालो पॉइंट चार्ज की। ठीक है, तो सिंपल हम अपना फॉर्मूला लगा देंगे गॉस लॉ से। क्या होता है, surface integral of electric field intensity, मतलब क्या, फ्लक्स क्या होता है, क्यू बाई एप्सिलॉन जीरो होता है। ठीक है, अब यदि यहां पे मैं एप्सिलॉन जीरो की वैल्यू देखूं तो एप्सिलॉन जीरो की वैल्यू क्या होगी, 8.85 into ten to the power, ten to the power होगी माइनस ट्वेल्व। ये क्या है, परमिटिविटी फ्री स्पेस की, ये वैल्यू क्या है, कांस्टेंट है, जो आपको क्या रखनी पड़ेगी, याद रखनी पड़ेगी। तो यहां से क्या होगा, यदि मैं ये दोनों को मल्टीप्लाई करता हूं तो मेरा फ्लक्स निकल जाएगा, मतलब चार्ज निकल जाएगा। बिल्कुल, तो ठीक है, चलिए मैं चार्ज निकाल लेता हूं यहां से, ये दोनों को मल्टीप्लाई कर देता हूं फ्लक्स और उसको, तो देखते हैं हमारा चार्ज कितना आएगा। फ्लक्स कितना है हमारा, क्यू इक्वल टू कितना हो जाएगा, फाइव इंटू Phi E into epsilon zero, ठीक है। फाई ई की वैल्यू है minus three into ten to the power minus fourteen into epsilon zero की value eight point eight five into ten to the power minus twelve, ठीक है। फोर्टीन और ट्वेल्व कितना हो जाएगा, ट्वेंटी और ट्वेंटी सिक्स, तो माइनस ट्वेंटी सिक्स तो है, ठीक है, ten to the power minus twenty six आएगा। Three minus three into eight point eight five करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, minus two point six five five into ten to the power minus twenty six coulombs. ये क्या आ जाएगी हमारी चार्ज की वैल्यू आ जाएगी, जो हमें फर्स्ट चीज वो कैलकुलेट करने बोला, minus two point six six, two point six five five, बिल्कुल सही, two point six five five into ten to the power six coulombs की आ जाएगी हमारे पॉइंट चार्ज की वैल्यू आ जाएगी, जो हमें फर्स्ट चीज में वो निकालने बोला। सेकंड क्या बोल रहा है, इफ रेडियस, यदि गॉसियन सरफेस का मैं रेडियस डबल कर देता हूं तो कितना फ्लक्स उससे पास होगा। तो गॉसियन सरफेस से रेडियस से वो क्या होगा, वो डिपेंड करेगा ही नहीं करेगा, जितना फ्लक्स है वो फ्लक्स क्या रहेगा, उतना ही रहेगा, ठीक है। तो सेकंड का यदि हम आंसर देखें, सेकंड का यदि मैं आंसर देखूं तो जो फ्लक्स की वैल्यू है वो क्या होगी, सेम रहेगी, चेंज नहीं होगी। क्यों? क्यों? यदि हम रीजन देखें तो क्या करता है, जो फ्लक्स है वो किस पे डिपेंड करता है, डिपेंड्स ऑन चार्ज एनक्लोज्ड, ठीक है। वो किस पे डिपेंड करता है, जितना चार्ज उसके अंदर एनक्लोज्ड है उस पे। चार्ज तो उतना ही एनक्लोज था जो हमने कैलकुलेट किया, उससे ज्यादा तो बढ़ नहीं रहा है, तो फ्लक्स की वैल्यू क्यों चेंज होगी। और सेकंड चीज क्या होता है कि वो जो यहाँ पे बोल रहा था कि गॉसियन सरफेस का यदि मैं रेडियस डबल कर दूंगा तो वो उसके गॉसियन सरफेस के साइज पे डिपेंड नहीं करता, तो नॉट डिपेंड ऑन साइज, मतलब गॉसियन सरफेस के वो क्या साइज पे डिपेंड नहीं करेगा, मतलब फ्लक्स की वैल्यू क्या रहेगी, सेम रहेगी। तो ये क्या थे हमारे दो क्वेश्चन, ठीक है। तो इसी के साथ क्या हुआ, हमारा चैप्टर वन का कंप्लीट हुआ। अभी हम आगे देखेंगे कि यदि हम और क्वेश्चन बनाएंगे, मतलब और इसमें हमें क्वेश्चन बनाना है कि नहीं बनाना है चैप्टर वन में, फिर हम अपना next chapter second, second chapter भी हम क्या कर देंगे, शुरू कर देंगे। तो अभी तक के लिए इतना ही, थैंक यू।